पाठ तीन, कबीर। पूरक पठन, हजारी प्रसाद द्विवेदी। परिचय, दुबे का छपरा, बलिया, उत्तर प्रदेश। मृत्यु 19 मई उन्नीस सौ उनहत्तर। परिचय, द्विवेदी जी हिंदी के शीर्षस्थ साहित्यकारों में से एक है। आप उच्च कोटि के निबंधकार, उपन्यासकार, आलोचक, चिंतक एवं शोधकर्ता हैं। प्रमुख कृतियाँ, अशोक के फूल, कल्पलता, निबंध, बाण भट्ट की आत्मकथा, चारु चंद्रलेख, पुनर्नवा उपन्यास, कबीर, हिंदी साहित्य की भूमिका, मेघदूत, एक पुरानी कहानी आदि आलोचना और साहित्य इतिहास। गद्य संबंधी आलोचना किसी विषय वस्तु के लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए उसके गुण दोष एवं उपयुक्तता का विवेचन करने वाली विधा आलोचना है। प्रस्तुत पाठ में द्विवेदी जी ने संत कबीर के व्यक्तित्व, उनके उपदेश, उनकी साधना, उनके स्वभाव के विभिन्न गुणों को बड़े ही रोचक ढंग से स्पष्ट किया है। हिंदी साहित्य के हजार वर्षों के इतिहास में कबीर जैसा व्यक्तित्व लेकर कोई लेखक उत्पन्न नहीं हुआ। महिमा में ये व्यक्तित्व केवल एक ही प्रतिद्वंद्वी जानता है, तुलसीदास। परंतु तुलसीदास और कबीर के व्यक्तित्व में बड़ा अंतर था। यद्यपि दोनों ही भक्त थे, परंतु दोनों स्वभाव, संस्कार और दृष्टिकोण में एकदम भिन्न थे। मस्ती, फकड़ाना स्वभाव और सब कुछ ही झाड़ फटकार कर देने वाले तेज ने कबीर को हिंदी साहित्य का अद्वितीय व्यक्ति बना दिया था। उनकी वाणी में सब कुछ को पाकर उनका सर्वजयी व्यक्तित्व विराजता रहता है। उसी ने कबीर की वाणी में अनन्य साधारण जीवन रस भर दिया है। कबीर की वाणी का अनुकरण नहीं हो सकता। अनुकरण करने की सभी चेष्टाएँ व्यर्थ सिद्ध हुई है। कबीरदास की वाणी वह लता है जो योग के क्षेत्र में भक्ति का बीज पड़ने से अंकुरित हुई थी। उन दिनों उत्तर के हठयोगी और दक्षिणों के भक्तों में मौलिक अंतर था। एक टूट जाता था पर झुकता न था, दूसरा झुक जाता था पर टूटता न था। एक के लिए समाज की ऊंच नीच की भावना मजाक और आक्रमण का विषय था, दूसरे के लिए मर्यादा और स्फूर्ति का।
संसार में भटकते हुए जीवों को देखकर करुणा के अश्रु से वे कातर नहीं हो आते थे, बल्कि और भी कठोर होकर उसे फटकार बताते थे। वे सर्व जगत के पाप को अपने ऊपर ले लेने की वाचा से ही विचलित नहीं हो पड़ते थे, बल्कि और भी कठोर और भी शुष्क होकर सूरत और वीरत का उपदेश देते थे। संसार में भरमने वालों पर दया कैसी? मुक्ति के मार्ग में अग्रसर होने वालों को आराम कहाँ? कर्म की रेख पर मेख न मार सका तो संत कैसा? ज्ञान का गेंद कर, सूरत का दंड कर, खेल चौगान मैदान माही, जगत का भरम ना छोड़ दे बालके, आए जा भेष भगवंत पाही। अखड़ता कबीरदास का सर्वप्रधान गुण नहीं है। जब वे अवधूत या योगी को संबोधन करते हैं, तभी उनकी अखड़ता पूरे चढ़ाव पर होती है। वे योग के विकट रूपों का अवतरण करते हैं, गगन और पवन की पहेली बुझाते रहते हैं, सुन और सहज का रहस्य पूछते रहते हैं, द्वैत और अद्वैत की सत्व की चर्चा करते रहते हैं। अवधू अछरहु सो न्यारा, जो तुम पवना गगन चढ़ाओ, गुफा में बासा। गगना पवना दोनों बिन से, कह गए जोग तुम्हारा। गगना मधे ज्योति झलके, पानी मधे तारा। घटिगे नीर विनसने तारा, निकरी गईयो कही द्वारा। परंतु वे स्वभाव के फक्कड़ थे। अच्छा हो या बुरा, खरा हो या खोटा, जिससे एक बार चिपट गए उसे जिंदगी भर चिपटे रहो, यह सिद्धांत उन्हें मान्य नहीं था। वे सत्य के जिज्ञासु थे और कोई मोह ममता उन्हें अपने मार्ग से विचलित नहीं कर सकती थी। वे अपना घर चलाकर हाथ में मुराड़ा लेकर निकल पड़े थे और उसी को साथी बनाने को तैयार थे जो उनके हाथों से अपना भी घर चलवा सके। हम घर जा रहा अपना, लिया मुराड़ा हाथ, अब घर जारो तासू का, तो चले हमारे साथ। वे सिर से पैर तक मस्त मौला थे। मस्त जो पुराने कृत्यों का हिसाब नहीं रखता, वर्तमान कर्मों को सर्वस्व नहीं समझता और भविष्य में सब कुछ झाड़ फटकार कर निकल जाता है। जो दुनियादार किए कराए का लेखा झोंका दुरुस्त रखता है, वह मस्त नहीं हो सकता। जो अतीत का चिट्ठा खोले रहता है, वह भविष्य का क्रांतदर्शी नहीं बन सकता। जो मतवाला है, वह दुनिया के माप झोंक में अपनी सफलता का हिसाब नहीं करता। कबीर जैसे फक्कड़ को दुनिया की होशियारी से क्या वास्ता।
ये प्रेम के मतवाले थे, मगर अपने को उन दीवानों में नहीं गिनते थे जो माशुक के लिए सर पर कफन बांधे फिरते हैं। हमन है इश्क मस्ताना, हमन को होशियारी क्या? रहे आजाद या जग से, हमन दुनिया से यारी क्या? जो बिछुड़े हैं पियारे से, भटकते दर बदर फिरते, हमारा यार है हम में, हमन को इंतजारी क्या? इसलिए ये फक्कड़ राम किसी के धोखे में नहीं आने वाले थे। दिल जमा तो ठीक है और न जमा तो राम राम करके आगे चल दिए। योग प्रक्रिया को उन्होंने डटकर अनुभव किया, पर जची नहीं। उन्हें यह परवाह नहीं थी कि लोग उनकी असफलता पर क्या-क्या टिप्पणी करेंगे। उन्होंने बिना लाग लपेट के, बिना झिझक और संकोच के ऐलान किया, आसमान का आसरा छोड़ प्यारे, उल्टी देख घट अपन जी, तुम आप में आप तहकीक करो, तुम छोड़ो मन की कल्पना जी। आसमान अर्थात गगन चंद्र की परम ज्योति, जो वस्तु केवल शारीरिक व्यायाम और मानसिक श्रम दमादि का साध्य है, वह चरम सत्य नहीं हो सकती। केवल शारीरिक और मानसिक कवायद से दिखाने वाली ज्योति जड़ चित्त की कल्पना मात्र है, वह भी बाह्य है। कबीर ने कहा, और आगे चलो, केवल क्रिया बाह्य है, ज्ञान चाहिए, बिना ज्ञान के योग व्यर्थ है। कबीर की यह घर फूक मस्ती, फकड़ना, लापरवाही और निर्मम अखड़ता उनके अखंड आत्मविश्वास का परिणाम था। उन्होंने कभी अपने ज्ञान को, अपने गुरु को और अपने साधना को संदेह की नजरों से नहीं देखा। अपने प्रति उनका विश्वास कहीं भी डिगा नहीं। कभी गलती महसूस हुई तो उन्होंने एक क्षण के लिए भी नहीं सोचा कि इस गलती का कारण वे स्वयं हो सकते हैं। उनके मत से गलती बराबर प्रक्रिया में होती थी, मार्ग में होती थी, साधन में होती थी। वे वीर साधक थे और वीरता अखंड आत्मविश्वास को आश्रय करके ही पनपती है। कबीर के लिए साधना एक बिकट संग्राम स्थली थी, जहां कोई वीरला शूर ही टिक सकता था। कबीर जिस साई की साधना करते थे वह मुफ्त की बातों से नहीं मिलता था। उस राम से सिर देकर ही सौदा किया जा सकता था।
साई सेत न पाइए, बाता मिले न कोई, कबीर सौदा राम सो, सिर पिन कदै न होए। यह प्रेम किसी खेत में नहीं उपजता, किसी हाट में नहीं बिकता। फिर भी जो कोई भी इसे चाहेगा, पा लेगा। वह राजा हो या प्रजा, उसे सिर्फ एक शर्त माननी होगी। वह शर्त है, सिर उतारकर धरती पर रख ले, जिसमें साहस नहीं, जिसमें इस अखंड प्रेम के ऊपर विश्वास नहीं, उस कायर के यहाँ दाल नहीं गलेगी। हरि से मिल जाने पर साहस दिखाने की बात करना बेकार है। पहले हिम्मत करो, भगवान आगे आकर मिलेंगे। विश्वास ही इस प्रेम की पूंजी है। विश्वास जिसमें संकोच नहीं, दुविधा नहीं, बाधा नहीं। प्रेम न खेतो निपजे, प्रेम न हाट बिकाए, राजा परजा जिस रुचे, सिर दे सो ले जाए। सुरे सीस उतारिया, छाड़ी तन की आस, आगे थे हरि मुलकिया, आवत देखा दास। भक्ति के अतिरेक में उन्होंने कभी अपने को पतित नहीं समझा, क्योंकि उनके दैन्य ने भी उनका आत्मविश्वास साथ नहीं छोड़ देता था। उनका मन जिस प्रेम रूपी मदिरा से मतवाला बना हुआ था, वह ज्ञान के गुण से तैयार हो गई थी। युगावतारी शक्ति और विश्वास लेकर वे पैदा हुए थे और युग प्रवर्तक की दृढ़ता उनमें वर्तमान थी, इसलिए वे युग प्रवर्तन कर सके। एक वाक्य में उनके व्यक्तित्व को कहा जा सकता है। वे सिर से पैर तक मस्त मौला थे, बेपरवाह, दृढ़, उग्र, कुसुमादपि कोमल, वज्रादपि कठोर। कबीर के व्यक्तित्व, साहित्य और दार्शनिक विचारों की आलोचना से। शब्द संसार। फक्कड़, पुल्लिंग, मस्त। हठयोग, पुल्लिंग, योग का एक प्रकार। सूरत, स्त्रीलिंग, कार्य सिद्धि का मार्ग। मेख, स्त्रीलिंग, कील, कांटा। मुराडा, पुल्लिंग, जलती हुई लकड़ी। क्रांतदर्शी, वी, दूरदर्शी। माशुक, पुल्लिंग, प्रिय। तहकीक, स्त्रीलिंग, जांच। शम, पुल्लिंग, शांति, क्षमा। मुहावरा, दाल न गलना, सफल न होना।